तो आ गए आप। कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं सुमन असवाल और आज मेरे साथ है कृष्णा। तो आज हम आप लोगों के सामने रस्सी से कुछ फंटास्टिक मैजिक करने वाले हैं, यानी कि रॉप मैजिक से कुछ खतरनाक मैजिक करने वाले हैं रस्सी से। जी हाँ, तो सबसे पहले मैं कृष्णा को ये रस्सी चेक करा देता हूँ। ये रस्सी चेक करना भाई, इस पर कुछ है तो नहीं, कहीं से टूटी हुई, कटी हुई, फटी हुई तो नहीं है? नहीं है, ठीक है। इसके बाद हम कृष्णा को देंगे एक सिलजर, यानी कि एक कैंची। तो यहाँ पे इस कैंची को आप पकड़ना, और इन्होंने ये रस्सी चेक की, कहीं से कटी हुई नहीं है, फटी हुई नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो हम क्या करते हैं, इस रस्सी को यहाँ पे ऐसे डबल कर देते हैं और कृष्णा को बोलते हैं कि आप इस रस्सी को यहाँ से ऐसे काट दें। ओके, तो यहाँ पे रस्सी के कितने पीस हो चुके हैं?
दो।
दो। रस्सी सिंगल थी या डबल थी?
सिंगल।
सिंगल रस्सी। तो अब ये डबल हो चुकी है, यहाँ से भी दो एंड यहाँ से भी दो। तो अभी हम इस रस्सी पे कुछ मैजिक करेंगे दोस्तों आप लोगों के सामने। और ये जो दो कटी हुई रस्सी है इसको डाल देते हैं यहाँ पे, आप लोगों के सामने अच्छे से यहाँ पे डाल देते हैं। और हमने रस्सी को डाला यहाँ पे, उसके बाद मैजिक करते हैं। इस पे मैजिक करना बोलना गिली गिली छू, अब इस रस्सी को यहाँ पे चेक करते हैं, कटा हुआ गायब, रस्सी दोबारा जुड़ चुकी है आप लोगों के सामने।
गिली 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 छू।
इस रस्सी को दोबारा चेक करना, ये तो आपने काटी थी ना, हैंड्स बिल्कुल ओपन, क्या हो गया, जुड़ गई ना। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये मैजिक? और अब चलते हैं रॉब के दूसरे मैजिक के तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे हम दूसरा मैजिक रस्सी से करने वाले हैं। उससे पहले कृष्णा को ये रस्सी पकड़ाएंगे और बोलेंगे इसको जितना ताकत है उतना खींच। तो ये रस्सी आपको कैसे लग रही है, कच्ची लग रही है या पक्की लग रही है?
बहुत ही पक्की।
बहुत ही पक्की है। तो हम क्या करेंगे, अगर हम इस रस्सी को ऐसा डालेंगे और ऐसी गांठ मार देंगे यहाँ से भी एंड यहाँ से भी, और फिर मैं आपको बोलूँगा कि आप इसको खींचो और मैं इसको खींचता हूँ, तो क्या होगा, मर जाएंगे, यानी कि मैं मर जाऊंगा।
मर जाएंगे आप।
हम क्या करते हैं, एक बार दोबारा इस रस्सी को चेक करना, वहां से पकड़ना और खींचना, ऐसे टूटने वाली तो नहीं है, बिल्कुल भी नहीं।
बिल्कुल भी नहीं।
तो हम इस पे कुछ मैजिक करेंगे दोस्तों आप लोगों के सामने। जैसे ही मैजिक करेंगे तो दोबारा से क्या करेंगे, इस रस्सी को डालेंगे गले में कुछ इस प्रकार से, और दोबारा यहाँ पे एक गांठ मारेंगे और यहाँ पे एक गांठ मारेंगे। ओके, इसके बाद हम क्या करेंगे, एक छोर कृष्णा के पास देंगे। अभी मत खींचना, जब मैजिक लगेगा तभी खींचना, नहीं तो भाई मैं ऊपर टपक सकता हूँ, ठीक है।
ओके।
तो हम इस पे मैजिक करते हैं, वन टू थ्री, खींचो। तो यहाँ पे देखो दोस्तों, मैं मरने वाला था पर मरा नहीं, मैजिक हो गया, मैजिक काम कर गया, रस्सी आ चुकी है गले से बाहर। जबकि ये रस्सी बहुत मजबूत रस्सी है दोस्तों, इसे ऐसे आसानी से नहीं आप तोड़ सकते हैं। तो ये मैजिक आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। अब चलते हैं तीसरे एंड लास्ट रॉप मैजिक की तरफ। तो दोस्तों तीसरा मैजिक करने वाले हैं कृष्णा के साथ। यहाँ पे हमारे पास एक रस्सी, मैं चाहूंगा कि इस रस्सी को भी आप चेक करें, कि ये कटी हुई फटी हुई ऐसी कुछ तो है नहीं?
नहीं नहीं।
नहीं है, एकदम सिंगल रस्सी है और बहुत बड़ी रस्सी है, ठीक है। तो आपने चेक किया। अब मैं आपके पास कैंची पकड़ाता हूँ और आपको इस रस्सी को जो जो मैं बोलूँगा आपको इसके साथ वो वो करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो रस्सी सिंगल है, हम क्या करते हैं यहाँ पे ऐसे करते हैं। तो अगर हम इस रस्सी को ऐसे आपसे कटवाते हैं और यहाँ से कटवाएंगे तो ये कितनी हो जाएगी?
दो।
दो हो जाएगी पक्का। तो हम चाहेंगे आप इस रस्सी को यहाँ से काट दें। ये देखो यहाँ पे कट रही है दोस्तों, रस्सी कट चुकी है और यहाँ पे रस्सी हो चुकी है दो, यानी कि यहाँ से दो और यहाँ से दो, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से आपको ये रस्सी छोटी बड़ी नजर आ रही है, आ रही है, आप इसको बराबर करें, पहले ऊपर से बराबर करें ताकि छोटी बड़ी ना हो पाए। देखो दोस्तों यहाँ से छोटी बड़ी है और यहाँ से भी छोटी बड़ी है, तो हम चाहते हैं पहले यहाँ से बराबर करें कैंची से काट के, कैंची से काटना पड़ेगा आपको। ओके बराबर है। अब आपको नीचे से भी बराबर करनी है, एक बार नाप के करना, नाप के बराबर करना, बराबर बराबर, छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए। कैंची चलानी अच्छे से आती है ना? ओके बराबर। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ से बराबर है एंड यहाँ से बराबर है, यहाँ से भी बराबर है। इसको पकड़ना, उसको फेंक देना। यहाँ से आपने बराबर की थी और यहाँ से भी आपने बराबर की थी, मतलब यहाँ से भी बराबर है, यहाँ से भी बराबर है। भाई आपको कैंची चलानी आती नहीं है यार। देखो दोस्तों यहाँ से ये छोटी बड़ी काट दी इसने, इसको कैंची चलानी आती नहीं है, और यहाँ से बराबर है, देखो यहाँ से बराबर है। तो एक बार दोबारा बोलूँगा कि आप दोबारा इसे बराबर करें, छोटी बड़ी नहीं करनी आपको, बिल्कुल बराबर करना है। ओके दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कृष्णा ने रस्सी को बराबर कर दिया है और यहाँ से भी बराबर कर दिया है। मैजिक करेंगे
<laughs> यार ये सीन क्या है?
भाई, देखो ये रस्सी इसको बराबर नहीं काट पा रहा है, यहाँ से बराबर है, यहाँ से इसने दोबारा छोटी बड़ी काट दी है। दोबारा इसको बराबर करें, एक बार नाप लो भाई, आप उसी में गड़बड़ कर रहे हो, फिर आपसे कट तो जा रहा नहीं यार। ओके यहाँ पे देखो इसने यहाँ से बराबर कर दी है, नीचे से ऊपर से भी बराबर कर दी है, पर मैजिक करेंगे। ये देखो इसको कैंची चलानी नहीं आती है दोस्तों, ये दोबारा से छोटी बड़ी काट चुका है।
सीन क्या होगा?
ये देखो ये दोबारा से इसने यहाँ पे छोटी बड़ी काट दी है, जबकि ऊपर से बराबर है। बराबर करो भाई इसको, क्या कर रहे हो यार। ये देखो दिखाना कितना काटा आपने दोस्तों, इसको कैंची चलानी आती ही नहीं है। देखो यहाँ से बराबर है, यहाँ से जैसे ही हम मैजिक करेंगे तो ये, अबे क्या हो गया
अरे बराबर ही तो है यार। <laughs> ये क्या तो है?
भाई, बराबर कर इसको भाई यार, आ,
कितनी बारी करूँ यार?
आप बराबर करो यार, कैसे छोटे बड़े काट रहे हो आप। छोटे बड़े नहीं चाहिए, बराबर चाहिए, बराबर।
ओके।
वो दिखा दो कितना पीस काटा आपने। दोस्तों रस्सी इसने बराबर की है, हाँ बराबर है, अब ये बराबर है भाई, कैसे काट रहा है तू? चलो ठीक है, नहीं होगा, आप इसको दिन भर काटते रहोगे तो भी ये रस्सी बराबर नहीं होने वाली। अब इस आप क्या कर रहे थे?
कटिंग
कटिंग। ये रस्सी कितनी थी?
बड़ी थी।
बड़ी थी, तो एक ही तो है। आप क्या काट रहे थे बार बार?
दो दो पीस थे ना इसके, मैंने काटे थे जो
दो पीस थे, अरे रस्सी तो एक ही है, आप काट क्या रहे थे?
रस्सी।
रस्सी कहां से?
दोनों से, दोनों जगह से
दोनों जगह से, पर रस्सी तो एक ही है ये।
बराबर करा था।
दोस्तों रस्सी देख सकते हो आप लोग, रस्सी एक ही है। ये पता नहीं क्या काटे जा रहा था बार बार, पता नहीं, रस्सी तो एक ही है। तो कैसा लगा आपको ये मैजिक, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। आप इससे और भी बेहतरीन बेहतरीन मैजिक कर सकते हैं रस्सी से। आज के लिए तीन ही मैजिक मैंने आपको परफॉर्मेंस दिखाई। अब आपको एक एक करके इनके ट्रिक्स बताता हूं कि ये मैजिक कैसे किए जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे कृष्णा को और आपको साथ में बताते हैं कि हमने इस इन रोप मैजिक को, जो तीन रोप मैजिक थे, इनको कैसे परफॉर्म किया था। इसको भी ट्रिक्स पता नहीं है, आपको भी पता नहीं है, तो आपको कुछ कुछ हो सकती है क्योंकि आप वीडियोस देखते हो, पर इसको पता नहीं है। पहला जो मैजिक था वो हमने किया था रस्सी को काट के फिर ज्वाइंट कर दिया था, मतलब जो कट था वो गायब हो गया था। अब ये हुआ कैसे, देखो हमारे पास एक पहले रस्सी थी, हमने आपको चेक करवाई, नॉर्मल रस्सी थी, है तो हमारे पास नॉर्मल रस्सी नहीं थी, हमारे हाथ पे था एक छोटा सा रस्सी का ऐसा कटा हुआ टुकड़ा, ठीक है, और ऊपर से हमने पहना था मैजिक थंब। ये देखो यहाँ पे ऐसे करने पे दिखता नहीं है, मैजिक थंब पहना हुआ था। तो इसको पीस को हमको यहाँ पे छुपा के रखना होता है और रस्सी दिखानी होती है बिल्कुल ऐसी नॉर्मल ऐसे छुपा के। तो फिर हम क्या करते हैं, इसको डबल करते हैं इस प्रकार से और बोलते हैं कि इसको यहाँ पे ले रहे हैं, बट हम इसको नहीं लेते हैं, हम इसको नीचे रख के ये जो हमारे पास कटा हुआ टुकड़ा है इसको ऊपर कर देते हैं इस प्रकार से, ठीक है। इसको ऊपर करने के बाद हम आपको बोलेंगे कि आप काटो इसे, तो आप क्या करेंगे, आप ये टुकड़े को काटेंगे, ना कि हमारी रस्सी को काटेंगे। देखो आपने ये काट दिया, अब लगता तो ऐसे है कि हमने रस्सी काटी है, बट रस्सी नहीं काटी है, रस्सी हमारी वैसी की वैसी ही है और हमने काटा है इस छोटे से टुकड़े को। उसके बाद हम क्या करते हैं, इसके बहाने इस मैजिक थंब को हम यहाँ पे छोड़ देते हैं, ठीक है। आप इसको ऐसे करके छुपा भी सकते हैं, पर ऐसे में क्या होता है हाथ खाली नहीं दिखा पाते हैं, पर इसमें ऐसा बेहतरीन होता है कि आप अपने हाथ खाली दिखा सकते हैं इस प्रकार से। उसके बाद हमें इन रस्सी के टुकड़ों को इस मैजिक थंब में डाल के दोबारा इस अंगूठे को पहन लेना है। तो अब रस्सी के टुकड़े कहाँ आ गए, इस अंगूठे में, ठीक है। उसके बाद हमें रस्सी को ऑडियंस को देना है कि आप इसे चेक करें, बिल्कुल नॉर्मल। तो एक्चुअली में हमारे जो रस्सी के टुकड़े हैं वो है इस मैजिक थंब में, ठीक है। तो I hope कि आपको पहली magic trick जो है वो पसंद आई होगी, आप इसे समझ चुके होंगे एंड जान चुके होंगे। तो आप भी जान चुके हो क्या?
बढ़िया।
बढ़िया, ओके, thank you. अब लेके चलते हैं आपको दूसरी magic tricks की तरफ। तो दोस्तों दूसरी जो magic trick थी वो थी, यहाँ पे हमारे पास एक रस्सी थी जो कि बहुत मजबूत रस्सी थी, हमने आपको खींचवाया भी, एक बार दोबारा खींचना इस प्रकार से।
और ये बिल्कुल किसी को भी आप ऐसे खिंचवा सकते हो, किसी से भी पकड़वा सकते हो। उसके बाद हमने इसको गले में डाल के एक छोर आपके पास दिया, एक छोर खुद लिया, उसके बाद खिंचवाया। तो यहाँ पे जो सिंपल सा ट्रिक है, हमारे दो उंगलियों के बीच में एक धागा बंधा हुआ होता है रस्सी पे, जो कि बहुत ही कच्चा होता है। इतना मजबूत धागा आपको नहीं बांधना है, क्योंकि इसमें अगर आपको, आपने अगर किसी के पास खिंचवाया और धागा मजबूत हुआ, वो टाइम पे अगर टूटा नहीं, तो आप जा सकते हो भोलेनाथ के पास, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बहुत ही कच्चा धागा बांधना है और करना क्या है, ऐसे करते करते आपको यहाँ पे इस रस्सी को ऐसे पकड़ के ऐसे घुमा देना है। बस सिंपल सा ट्रिक्स है, ऐसे पकड़ के ऐसे घुमा देना, इस धागे के सहारे आपको कर देना है। अब आपको इसको गले में डालना है। चलो कृष्णा के गले में डाल देता हूँ, यहाँ पे आना, आगे आना।
अरे दादा।
ये देखो पीछे से कैसे दिख रहा है, ऐसे ऐसे दिख रहा है ना यहाँ पे। तो ये पीछे से होता है एक्चुअली ऐसे में। तो ऐसे में आपको ये वाला हिस्सा नहीं दिखाई देता है ऑडियंस को भी। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे बांधेंगे, नहीं नहीं मरेगा नहीं, बचा हुआ रहेगा।
मरूँगा तो नहीं।
इसको ऐसे बांध देंगे। अब आप इसे खुद भी खींच सकते हो और औरों से भी खिंचवा सकते हो। अब जो पीछे घूमना एक बार, ये जो पीछे का हिस्सा है ये क्या होगा, ये कच्चा धागा, हमने बहुत कच्चा धागा बांधा है, तो ये क्या होगा, टूट जाएगा। जैसे ही हम वन टू थ्री झटका देंगे तो ये टूट जाएगा और ये रस्सी पे एक गांठ मर जाएगी जो कि खुल जाए, लोगों को लगेगा है ये कैसे हो गया, ठीक है। तो I hope कि आपको दूसरी Rope magic trick भी पसंद आई होगी। अब आपको दिखाते हैं तीसरी magic tricks, जिसमें ये भी हैरान हो गया था कि ये रस्सी बराबर हो क्यों नहीं रही है, है ना। चलो तीसरी magic trick की ओर चलते हैं। तीसरी जो magic tricks थी उसमें सच में भी कृष्णा को ऐसा नहीं कि वो मेरे साथ खड़ा है तो मैं उसको पता थी, वो जानबूझ के एक्टिंग कर रहा था, ऐसा नहीं है। उसकी भी समझ में नहीं आया कि एक्चुअली ये हो कैसे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास एक ही रस्सी थी, ठीक है, इसको किसी से भी चेक करा सकते हैं। उसके बाद हमने इस रस्सी को ऐसे किया, आपको दिखाया कि अगर हम इसको ऐसे करेंगे, यहाँ से काटेंगे तो क्या होगा। तो सिंपल सी बात है, दो होगी। पर आपको ऐसे करते करते जब ऐसे करना है तो ऐसे नहीं करना है, आपको ये करना है। और यहाँ से हमारा जो ये वाला हिस्सा है ना, आपसे मैंने ये कटवाया था, ठीक है। यहाँ से पहले ऐसे रहती है, ऐसे रहती है, आपको बता देता हूँ, ऐसे यहाँ पे ऐसे किया, ठीक है। इस रस्सी को आप दो प्रकार से कर सकते हो, या तो ये दो उंगली पे आप खटक से इसको ऊपर ले सकते हो, यहाँ से कटवा सकते हो, ठीक है, और या फिर ऐसे करके भी कटवा सकते हो, आपकी मर्जी है, आपको जैसे बेहतर लगे। तो अधिकतर ऐसे करते हैं, ऐसे करके ऐसे करते हैं और इसको कटवा देते हैं। बट मैंने क्या किया था, मैंने ऐसे किया था कि इसको ऊपर लेते हैं और इसको ऐसे कटवा देते हैं। तो काटना एक बारी, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ये इसको काटेगा तो हमारे पास यहाँ पे ऐसे हमको छोड़ देना है। तो अब क्या होगा, हमारे पास इस रस्सी का एक टुकड़ा यहाँ पे है, ठीक है, और एक टुकड़ा यहाँ पे है। तो एक बड़ा है एक छोटा है। अब ये इतना छोटी गांठ होती है कि हम इसको एक ही उंगली पे छुपा सकते हैं और सबको लगता है कि रस्सी एक उंगली से रस्सी तो आपको पकड़ेगा ही बंदा। अब क्या होता है, जैसे ये इसको बराबर करने के मैं बोलूंगा कि बराबर करना, ओके, इसने बराबर किया, रस्सी कट गई है, रस्सी दिखाना। हम क्या करेंगे, थोड़ा मैजिक करने के बहाने इस रस्सी को ऐसे खींच लेंगे। तो ये अगर रात भर दिन भर भी काटता रहेगा तो भी इसको बराबर नहीं कर पाएगा। यहां से खींचो ये बड़ी, यहां से खींचो वो बड़ी। तो आप इसको अलग-अलग तरीके से दिखा सकते हैं। मैंने जो दिखाया था वो था कि मैंने रस्सी को ऐसे पकड़ा, ये किनारा पकड़ा और इस रस्सी का ये किनारा पकड़ा और बोला तू काट क्या रहा था, रस्सी तो एक ही है, है ना। पर इसको ऐसे भी दिखा सकते हैं, देखो यहाँ पे ऐसा रहता है, ऐसा रहता है, ऐसा। उसके बाद हम क्या करते हैं, इस रस्सी की गांठ मार देते हैं। किसी को भी बोल दो कि हम रस्सी की गांठ मार रहे हैं, ठीक है। थोड़ा छोटी काटी है इस बार, इस, इसलिए गांठ मारने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, बट मर जाएगी। ये देखो इस पे गांठ मार दी हमने, ठीक है। अब लगता है कि हाँ रस्सी कैसे जुड़ी है, गांठ मार के जुड़ी है, बट आप इसको गायब कर सकते हैं। आपको क्या करना है, एक हाथ में ऐसे रस्सी लेनी है, ऐसे आपको रस्सी एक हाथ में इकट्ठी करते जानी है। सबको लगेगा कि इस हाथ में रस्सी है, बट हमारी जो गांठ है वो इस हाथ में आ गई है। अब आप इसको किसी भी बहाने, छड़ी के बहाने या जेब में कैंची लेने के बहाने इस रस्सी, इस गांठ को गायब रख सकते हैं। उसके बाद रस्सी को दिखाना है कि हमारी गांठ हो चुकी है गायब। और भी बहुत सारे तरीकों से दिखा सकते हैं, बट मैं इतना लंबा करूंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। बस आज के लिए इतना ही। कृष्णा का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं आज वीडियो पे आने के लिए और इस रोप मैजिक को दिखाने के लिए, आपके लिए परफॉर्मेंस के लिए। तो I hope कि आपको कुछ नया सीखने को एवं देखने को मिला होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट मजेदार magic trick की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।